लास्ट वाले लेक्चर में हम लोगों ने लैटिस डायरेक्शंस की बात की थी, या उसको आप कह सकते हैं क्रिस्टो Crystallographic Directions. आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि एंगल जो है, दो अगर Crystallographic Directions है तो उसके दरमियान में एंगल हम किस तरह से फाइंड आउट करते हैं। चूँकि जो भी Crystallographic Directions हैं, it's a direction, इसका मतलब है ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो फॉर एग्जांपल हम ये कहते हैं कि एच वन के वन और एल वन और H two K two L two जो है ये दो डायरेक्शंस हैं, और इसकी, इसके दरमियान में एंगल को फाइंड करने के लिए हम अगेन इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट लेंगे। दोनों का डॉट प्रोडक्ट लेके हम कहेंगे कि cos of theta is equal to this, ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा। अब अगर हम देखें कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, फॉर एग्जांपल हम मैं कहती हूँ कि calculate the angle which one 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 direction of a cubic lattice makes with one one zero. इसमें सबसे पहले तो हम ये डायरेक्शन बना लेते हैं, वन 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 डायरेक्शन और वन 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 जीरो जो है वो डायरेक्शन बना लेते हैं। मैंने यहाँ पे वो डायरेक्शन जो है कैलकुलेट की है, आई I mean draw की हुई है। अब देखिए मैंने ये एक्स, ये एक्स एक्सिस ले लिया, ये वाई ले लिया और ये जेड एक्सिस ले लिया। तो वन वन डायरेक्शन जो होगी वो ये वाली डायरेक्शन होगी वन वन वन, ये वाली डायरेक्शन जो है ये वन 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 डायरेक्शन होगी। अब ये जो नेक्स्ट उसमें आ रही है, ये वाली जो डायरेक्शन है ये वन वन जीरो डायरेक्शन होगी। ये ऑलरेडी हम लोग लास्ट लेक्चर में इसकी डिस्कशन कर चुके हैं कि ये हमने डायरेक्शन जो है वो कैसे बनानी है। तो ये जो इन दोनों के दरमियान में एंगल है, ये वाला एंगल जो है ये थीटा एंगल है जो कि हमें फाइंड आउट करना है उस इस वाले फॉर्मूले से जो हम लोगों ने अभी ड्राइव किया है। हमारे पास जो फॉर्मूला है वो है cos of theta equals to this, और हमारे पास जो डायरेक्शन है मैं दोबारा यहाँ पे लिख देती हूँ। एक तो डायरेक्शन है हमारे पास वन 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 और एक हमारे पास डायरेक्शन है वन वन जीरो। आप इसको यूं समझ लें, this is H one K one L one और ये एच टू के टू और एल टू है। सो, इसको इसको यूज़ करते हुए और इन, इस फॉर्मूले में हम प्लग इन करेंगे वैल्यूज, तो हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी थीटा की वो आ जाएगी thirty five degree and fifteen minutes. ये आप कैलकुलेट कर सकते हैं खुद से भी। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है orientation of the planes in a lattice, जिसको हम कहते हैं Miller Indices. uh, सबसे पहले तो हम इसकी डिस्कशन कर लेते हैं कि क्यों इंपॉर्टेंट है कि हम uh, जो है प्लेन्स की जो ओरिएंटेशंस को देखें किसी भी लैटिस में या किसी भी क्रिस्टल में। तो असल में जब भी हम कोई मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते हैं तो उस वक्त ये बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि हम उसकी एटॉमिक प्लेन्स को स्टडी करें, उनकी इंडस्ट्रीज़ को स्टडी करें, क्योंकि ये ये देखा गया है कि जो उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो डिफरेंट प्लेन्स के ऊपर डिफरेंट होती हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ या मास डेंसिटी जो है वो वेरी करती है, एक प्लेन में डिफरेंट है तो दूसरे प्लेन में उसकी डिफरेंट होगी। इसलिए हमें प्लेन्स की ओरिएंटेशन को किसी भी लैटिस या क्रिस्टल में स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। अभी तक हम लोगों ने देखा है कि सिग्निफिकेंस क्या है ओरिएंटेशन ऑफ प्लेन्स को फाइंड आउट करने की। अब हम देखते हैं कि हम उसको कैसे इंडेक्स करते हैं, यानी कि हम क्या वो तरीका है उसको इंडेक्स करने का। अब जो ओरिएंटेशन होती है किसी भी क्रिस्टल प्लेन की, उसको हम डिटरमिन करते हैं कि किस तरह से जो प्लेन है वो इंटरसेक्ट करता है मेन क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस को। और इंटरसेप्ट करने का मतलब ये होता है कि इंटरसेक्ट करता है, यानी कि कहाँ पे वो काटता है। कोई भी प्लेन एक्स को, वाई को और जेड को कहाँ पे काटेगा, हम उसको नोट करेंगे। फिर हम उसको रेसिप्रोकल्स लेते हैं और उसके बाद हम उनको इनक्लोज करते हैं पेरेंथेसिस में, और हम कहते हैं कि ये उसके इंडसेस हैं उस वाले प्लेन के। तो सबसे पहले इसको फाइंड आउट करने का जो तरीका था वो एक ब्रिटिश क्रिस्टलोग्राफर थे मिलर, उन्होंने बड़ा आसान सा तीन स्टेप्स बताई हैं कि हम उसको कैसे इंडेक्स कर सकते हैं किसी भी प्लेन को। नंबर वन स्टेप ये है कि सबसे पहले आप फाइंड करें कि वो जो प्लेन है वो कहाँ पे एक्स, वाई और जेड एक्सिस को कट कर रहा है, वो वाले पॉइंट्स नोट डाउन कर लें। नंबर टू के ऊपर है कि उसके रेसिप्रोकल्स लें उन इंटरसेप्ट्स के, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस के ऊपर वो प्लेन काट रहा है अलोंग वन वैल्यू है, वाई के अलोंग जो है टू है, जेड एक्सिस के अलोंग जो है वो अगेन वन है, तो रेसिप्रोकल्स का मतलब ये है कि हम कहेंगे one over one, one over two and again one over one. उसके बाद अगर तो हमारा जो आंसर आ रहा है वो फ्रैक्शंस में है तो हम उसको होल नंबर में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि सिंप्लीफाई करेंगे ताकि हमारे होल नंबर में आंसर आ जाए। फिर उन नंबर्स को हम इस तरह से पेरेंथेसिस में इंक्लोज कर देंगे और विदाउट कॉमर्स नहीं उसमें डालेंगे, और वो फिर हमारे पास एक वो, वो value for example one two three है, ब्रैकेट्स इस तरह के पेरेंथेसिस में, उसको हम कहेंगे कि ये Miller Indices है उस वाले प्लेन के लिए। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर तो प्लेन जो है वो किसी भी एक्सिस के पैरेलल होता है तो उसका जो इंटरसेप्ट होता है विद that axis, हम उसे कहते हैं कि वो लाई कर रहा है एट इन्फिनिटी। उसकी वजह क्या है कि जब एक प्लेन किसी प्लेन के पैरेलल है तो इसका मतलब है वो उसके पैरेलल जाता जा रहा है, वो उसको काट तो नहीं रहा किसी जगह के ऊपर। तो हम ये अज्यूम करते हैं कि ये वाला प्लेन अभी वो पैरेलल है और उसका जो इंटरसेप्ट है वो लाई कर रहा है एट इन्फिनिटी।
अब हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि हम ये कंसिडर करते हैं कि ए, बी और सी जो है वो एक प्लेन है। अब हमने इसके Miller Indices find out करने हैं। सो, सबसे नंबर वन स्टेप क्या थी कि हमने इंटरसेप्ट्स फाइंड करने हैं। तो इसके इंटरसेप्ट्स क्या होंगे, और अगर मैं इस साइड को एक्स एक्सिस ले रही हूँ, इस वाली साइड को मैंने वाई एक्सिस ले लिया है और इस वाली साइड का अपवर्ड जो है वो मैंने जेड एक्सिस ले लिया है। अब मैंने इस प्लेन के ए, बी और सी के मैंने इंटरसेप्ट्स फाइंड करने हैं on X, Y and Z axis. So X axis के ऊपर सबसे पहले मैं इंटरसेप्ट्स देखती हूँ। एक्स एक्सिस के ऊपर इसके क्या इंटरसेप्ट्स हैं। अगर मैं पूरी लेंथ जो है वो यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ है वो मैं वन ले लेती हूँ तो जो है एक्स एक्सिस के अलॉन्ग उसका इंटरसेप्ट जो है वो एक वन है और वाई एक्सिस के अलॉन्ग उसका इंटरसेप्ट क्या है, क्योंकि प्लेन यहाँ पे पॉइंट बी के ऊपर कट कर रहा है तो it means वो भी पूरे का पूरा वन है। और पॉइंट सी के अलॉन्ग अगर अब आप पॉइंट सी देखें, यानी कि जेड एक्सिस के अलॉन्ग अगर आप देखें तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ है वो वन है, तो ये अगेन उतना ही बाहर की तरफ है। तो इसका मतलब है इसके अलॉन्ग जो इंटरसेप्ट कर रहा है, जेड एक्सिस के अलॉन्ग जो इंटरसेप्ट हो रहा है प्लेन, उसकी वैल्यू क्या होगी, that will be two. So ये हमारे पास आ गए नंबर वन स्टेप क्या थी, इंटरसेप्ट्स। इंटरसेप्ट्स लेने के बाद हमने नंबर टू स्टेप थी, हमने उसके रेसिप्रोकल्स लेनी है। इसका मतलब है one over one, one over one and then one over two. So one over one is one, one over one is one and one over two. ये हमारे पास आ गए रेसिप्रोकल्स। इसके बाद स्टेप नंबर थ्री थी कि हमें उसको सिंप्लीफाई करना है ताकि जो फ्रैक्शंस हैं वो रिमूव हो जाए और हमारे पास होल नंबर्स आ जाए। सो सिंप्लीफिकेशन थी, इसमें अगर मैं सबको टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो फ्रैक्शन रिमूव हो जाएगी। सो टू टू वन, तो टू टू वन और इस तरह से ब्रैकेट्स के अंदर और विदाउट एनी कॉमास जो है वो स्पेसिफाई कर रहा है इसके Miller Indices को। सो, ये जो प्लेन है इसके जो Miller Indices होंगे that will be two two one. अब मैं एक और प्लेन ड्रॉ करती हूँ यहाँ पे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ ये और इसके मिडल में ये, और मैं यहाँ से इसको मैं रेस करके दोबारा से लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। सो, इसका मैं नाम रख देती हूँ डी ई एंड एफ। अब इसके अगर मैंने Miller Indices find out करने हैं तो इसमें मैं देखूंगी एक्स एक्सिस के अलॉन्ग उसका इंटरसेप्ट जो है वो क्या आ रहा है कि सो आप देखिए हाफ पे उसको इसको इंटरसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब है इंटरसेप्ट अलॉन्ग एक्स एक्सिस जो है that will be one by two.
ये इंटरसेप्ट्स आ गए इसके, that will be one by two. फिर मैं वाई एक्सिस के अलोंग अगर मैं देखूँ तो वो भी हाफ है, यहाँ पे इसको इंटरसेक्ट कर रहा है ये वाला प्लेन, तो that will be one by two. C के अलोंग, सॉरी not सी, ये जेड एक्सिस के अलोंग जो इसका है वो पूरा प्लेन यहाँ पे आ रहा है, इसका मतलब है पूरा वन, uh, जो है वो उसकी लेंथ है, तो that will be one. अब मैं इसका, इसके रेसिप्रोकल्स लूँ तो that will be two, one and one over one. So basically it's two over one and one over, uh, again two over one and this is also two over one and this, तो इसको ये हो जाएगा two two one inside the brackets, this bracket, so, uh, parenthesis, तो ये इसके Miller Indices होंगे। अब यहाँ से आप देखें कि Miller Indices, ये जो दरमियान में प्लेन था D E F and A B C, इन सब के जो Miller Indices हैं, uh, इन दोनों के Miller Indices सेम आए हैं। तो इसका मतलब है कि जो डी ई एफ और ए बी सी है they have the same Miller Indices. और आप अगर नोट करें कि दोनों प्लेन्स जो है वो एक दूसरे के पैरेलल भी हैं, um, ए बी सी और डी ई एफ एक दूसरे के पैरेलल है। ये वाला प्लेन, uh, ए बी सी और डी ई एफ, ये आप, मैं आपको यहाँ से बताती हूँ, ये A B, A B C and D E F एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो हम यहाँ से कंक्लूड कर सकते हैं कि, अ, जो भी पैरेलल प्लेन्स होंगे वो, अ, उनके जो Miller Indices हैं वो सेम होंगे। आप कोई और भी एग्जांपल्स लेके आप इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, जिसे हाँ ये जर्नलाइज किया गया कि जो भी पैरेलल प्लेन्स होंगे they will have the same Miller Indices. एक और एग्जांपल करते हैं। अब ये हमारे पास एक प्लेन बना हुआ है यहाँ पे, ये जो है हम देखते हैं कि इसके, इसके Miller Indices क्या होंगे। सबसे पहले स्टेप क्या है कि हम इसके, अम, अ, को देखते हैं कि इंटरसेप्ट कहाँ पे कर रहा है। अ, सबसे पहले आप देखिए कि इस प्लेन का कोई भी इंटरसेप्ट नहीं आ रहा अलोंग द वाई एक्सिस, और एट द सेम टाइम अगर हम देखें तो जेड एक्सिस के अलोंग भी ये जो प्लेन है ये आगे की तरफ है। ये वाला जो प्लेन है इसका कोई, अम, जेड एक्सिस के अलोंग भी कोई इंटरसेप्ट नहीं कर रहा, यानी कि आप यूँ कह सकते हो कि जेड एक्सिस के भी ये पैरेलल है और वाई एक्सिस के भी पैरेलल है। तो जब, अ, पैरेलल है तो इसका मतलब है उसका जो इंटरसेप्ट है उसको हम इन्फिनिटी लेंगे। एक्स एक्सिस के अलोंग जो उसका इंटरसेप्ट आ रहा है वो वन है, वाई एक्सिस के अलोंग उसका इंटरसेप्ट जो है वो इन्फिनिटी है, और जेड एक्सिस के अलोंग भी इंटरसेप्ट जो है उसका इन्फिनिटी होगा। सो इसके इंटरसेप्ट्स होंगे one, infinity and infinity. Step number one होंगे। स्टेप नंबर टू में हमने इसके रेसिप्रोकल्स लेने हैं, वो क्या होंगे वन जीरो जीरो, क्योंकि इन्फिनिटी का मतलब है like one over infinity is zero, और फिर अगेन जो थर्ड वाला है, अ, वन ओवर इन्फिनिटी वो भी जो है वो जीरो होगा। सो इंटरसेप्ट्स हमारे पास आ जाएंगे वन जीरो जीरो जब हमने, अ, इंटरसेप्ट्स के बाद जब हमने उसके रेसिप्रोकल्स लिए हैं। सो इसमें तो सिंप्लीफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी सिंप्लीफाइड है, कोई फ्रैक्शंस नहीं है, तो इसलिए इसके Miller Indices हो जाएंगे वन जीरो जीरो।
अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये एक प्लेन है। अब अगर फॉर एग्जांपल ये एक्स एक्सिस है, ये वाई है और ये जो ऊपर है ये जेड एक्सिस है, तो अब हम सबसे पहले Miller Indices को फाइंड आउट करने के लिए मैं इसके इंटरसेप्ट्स देखती हूँ। तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो है वो इंटरसेप्ट क्या कर रहा है, पूरे का पूरा ये प्लेन वन पे है, यानी कि ये प्लेन एक्स एक्सिस को वन पे इंटरसेप्ट कर रहा है वैल्यू जो है। और फिर वाई एक्सिस के देखो तो ये मिडल में है, यानी कि वन बाई टू, और जेड एक्सिस के अलॉन्ग ये अगर मैं इसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड करूँ तो ये वन बाई थ्री पार्ट है। सो इसका मतलब इसके इंटरसेप्ट्स क्या होंगे, one, one by two and one by three. So second step क्या है कि हमने इसके रेसिप्रोकल्स लेने हैं। रेसिप्रोकल्स इसके क्या हो जाएंगे, सो वन का रेसिप्रोकल हो जाएगा one over one that is one, one over two का आ जाएगा two over one that is two, one over three का आ जाएगा three over one that is three. तो इसके रेसिप्रोकल्स आ जाएंगे one, two and three. Again ये सिंप्लीफाइड है, um, कोई फ्रैक्शन में नहीं आ रहा। सो, uh, इसको जब हम इनक्लोज करेंगे विद इन द पैरेंथेसिस तो ये वन टू थ्री ये इसके Miller Indices होंगे। अब हम एक एक्सरसाइज करते हैं कि, um, अब हमें हमने ड्रॉ करना है, uh, टू टू ज़ीरो और, uh, वन वन ज़ीरो प्लेन को इन अ क्यूबिक क्रिस्टल। अच्छा, इससे पहले हमने जो अभी मैंने जो एक्सप्लेन किया है Miller Indices का, उसमें यह था कि एक हमारे पास ऑलरेडी एक प्लेन बना हुआ है तो हमने उसको कैसे रीड आउट करना है। अब क्या है कि अगर हमारे पास एक प्लेन है यानी कि Miller Indices हैं, हमने उसको ड्रॉ कैसे करना है, तो हम उसका, आ, उसी का हम रिवर्स चलेंगे। फॉर एग्जांपल अब हमारे पास ये टू टू ज़ीरो है प्लेन, तो ये Miller Indices हैं, तो हम क्या, हम इसके, इसका अब हम रेसिप्रोकल्स लेंगे, तो that will be two two zero के हो जाएंगे one over two, one over two और वन ओवर ज़ीरो, ये इसके रेसिप्रोकल्स आगे रहे। सो, um, इसका मतलब क्या है कि ये जो रेसिप्रोकल्स आए हैं, इसका मतलब ये है कि ये जो वन ओवर टू है ये बेसिकली इंटरसेप्ट है, ये इंटरसेप्ट है एट एक्स एक्सिस, और ये भी वन ओवर टू ये इंटरसेप्ट है एट वाई एक्सिस, और वन ओवर ज़ीरो जो कि क्या है बेसिकली इन्फिनिटी के इक्वल आ जाएगा। सो इसका मतलब ये है कि ये it's parallel to, it's parallel to Z axis. इसी तरह से आप इसमें भी देख लें, ये जो नेक्स्ट हमारे पास वन वन ज़ीरो प्लेन है, तो इसका भी ये प्लेन दिया हुआ है। अब हमने ऑपोजिट देखना है, अगेन वो स्टेप्स करेंगे, रिवर्स चलेंगे। इसका हम हमने रेसिप्रोकल लेना है, तो रेसिप्रोकल आ जाएगा one over one, one over one and then one over zero. So, uh, फिर इसमें one over one means one, one and then infinity. अब ये हमारे पास क्या आ गए, ये हमारे पास इंटरसेप्ट्स आ गए हैं।
ये वन जो है ये कौन से वाला इंटरसेप्ट है, that is x axis के ऊपर है, ये वाला वन भी ये वाई एक्सिस के ऊपर है, और ये इन्फिनिटी इसका मतलब है कि it's again parallel to, parallel to Z axis. अब, um, अब आप इसको ट्राई करें ड्रॉ करने की, थोड़ी सी देर के लिए आप अपनी वीडियो को पॉज करें और ट्राई करें। ओके, सो यहाँ पे मैंने ये प्लेन्स ड्रॉ किए हैं। चूँकि इंटरसेप्ट हमारे क्या आए थे, एक्स एक्सिस के अलोंग हमारा इंटरसेप्ट आया था वन बाई टू, सो ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये पॉइंट वन बाई टू हो जाएगा। वाई एक्सिस के अलोंग भी हमारा इंटरसेप्ट आया था वन बाई टू, तो ये वाई एक्सिस के अलोंग ये वन बाई टू है। तो आपने एक ये पॉइंट एक ये पॉइंट लगा लिया इसी तरह से, लेकिन वो जेड एक्सिस के अलोंग कोई इंटरसेप्ट नहीं है, it means it's parallel to Z axis. तो um, इसी तरह से आप यहाँ पे एक पॉइंट लगा लेंगे, एक्स एक्सिस के अलोंग वन बाई टू है और इधर से वाई एक्सिस के अलोंग वन बाई टू। फिर आपने इन सारे पॉइंट्स को जो है वो आपस में ज्वाइन कर दिया, तो ये जो प्लेन बन रहा है, ये वाला प्लेन क्या होगा, that will be two two zero plane होगा। इसी तरह से जो दूसरे वाला प्लेन था उसको भी हम देख लेते हैं, वो था उसके जो इंटरसेप्ट्स आ रहे थे एक्स एक्सिस के अलोंग वो वन है और वाई एक्सिस के अलोंग भी वन है और जेड के अलोंग वो एक्चुअली के अलोंग कोई इंटरसेप्ट नहीं है, it's parallel to Z axis. इसी तरह से एक्स एक्सिस के अलोंग वन, वाई एक्सिस के अलोंग वन, तो आप ये सारे जो फोर पॉइंट्स है इसको ज्वाइन कर ले तो ये जो प्लेन बन रहा है that will be one one zero plane होगा। अब हम एक और प्रैक्टिस करते हैं कि अगर हमारे पास इस तरह के Miller Indices दिए हुए हैं कि बार वन वन जीरो, बार वन का क्या मतलब है, बेसिकली नेगेटिव एक्स एक्सिस है, तो फिर हम क्या करते हैं उस केस में हम अपने ओरिजिन को शिफ्ट कर लें। ये लास्ट वाले लेक्चर में भी हमने इसकी डिस्कशन की थी जब हम लैटिस डायरेक्शंस की बात कर रहे थे या Crystallographic Directions की, कि जिसके ऊपर भी बार होगा हम उस अपना ओरिजिन जो है आ, आ, उसकी उसको शिफ्ट कर लेते हैं उस केस में। तो इस केस में हम कहेंगे कि shift the origin so that the x axis becomes negative. तो फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक क्यूबिक स्ट्रक्चर है, तो अगर ये मैं ओरिजिन ले रही थी तो मैं अपने ओरिजिन को ये ले लूंगी, क्योंकि मैं इस यूनिट सेल के अंदर उस प्लेन को ड्रॉ करना चाह रही हूँ, तो इस वजह से मैं इसके अंदर नेगेटिव साइड पे नेगेटिव वन बेसिकली ये चीज़ हो जाएगी, इसलिए हम अपने ओरिजिन को शिफ्ट कर लेंगे। और उसके बाद अगर हमारे पास ये प्लेन है तो इसके सबसे पहले स्टेप क्या रेसिप्रोकल्स लेंगे, that will be one over minus one, one over one and one over zero. तो ये आ जाएगा minus one, one and infinity, ये इसके इंटरसेप्ट्स आ जाएंगे। अब आप यहाँ से देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी प्लेन ड्रॉ किया हुआ है, सो अगर मेरे पास ये ओरिजिन है, ओरिजिन से मैंने मूव किया माइनस वन और फिर उसके बाद ये ये पॉइंट हो गया और फिर वाई एक्सिस जो है वो जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर भी उसका जो इंटरसेप्ट है that is that is one. तो इसका मतलब ये है कि ओरिजिन से मैंने ये वाला पॉइंट मूव किया तो ये दो पॉइंट्स हो गए और इसी के इसी से जेड एक्सिस के अलॉन्ग तो वैसे पैरेलल है। इसी तरह से हम दो पॉइंट्स जो है वो यहाँ पे ले लेंगे, ये पॉइंट और ये पॉइंट, इसको हम ज्वाइन कर लेंगे ये फोर पॉइंट्स को। तो ये जो शेडेड है ये वाला वो प्लेन होगा। आ, कौन सा प्लेन होगा? That will be basically ये वाला plane one bar one one and zero. आप लोग एक एक्सरसाइज कर सकते हैं कि मैंने ये डिफरेंट प्लेन्स यहाँ पे आ, लिखे हैं, आप इनको ट्राई करें ड्रॉ करने की और जो है जिसके ऊपर बार है इसका मतलब वो नेगेटिव साइड है, वहाँ पे आपने अपने ओरिजिन को शिफ्ट करना होगा। तो आप इसकी जो है वो खुद से ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पे एक मैं रिलेशन बताना चाहूँगी कि जो हमारे पास Miller Indices हैं एच के एल और जो डायरेक्शन वेक्टर्स हैं एच के एल, उनके दरमियान में क्या रिलेशनशिप होता है इन आ क्यूबिक सिस्टम में। तो यहाँ पे मैंने ये ड्रॉ किया है एक प्लेन जो कि ये प्लेन है वन वन वन, ये ये जो प्लेन है वन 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 और ये लैटिस डायरेक्शन है बेसिकली वन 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 की। तो एक तो ये कि ये जो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं ये डायरेक्शन वेक्टर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, ये जो पैरेंथेसिस हैं ये Miller Indices को रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर इस केस में मैंने वन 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 लिया एक डायरेक्शन वेक्टर और ये जो वन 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 जो है ये Miller Indices हैं, तो आप यहाँ से भी जब मैंने ड्रॉ किया तो आप नोट कर सकते हैं कि ये एक प्लेन है वन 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 और ये जो है उसका डायरेक्शन वेक्टर है। तो ये दोनों जो हैं एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। तो यहाँ से भी आपको अंदाज़ा हो रहा है कि एक दूसरे ये वाला जो डायरेक्शन वेक्टर है और ये जो प्लेन है इन दोनों के दरमियान में एंगल जो है वो 90 डिग्री का है और ये बेसिकली एक रिलेशन होता है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक क्यूबिक सिस्टम का ही होल्ड करता है, नॉन क्यूबिक सिस्टम में ज़रूरी नहीं है कि ये ट्रू हो।
एच के एल पेरेंथेसिस के अंदर जनरली हम यूज़ करते हैं फॉर रिप्रेजेंटिंग अ प्लेन। यहाँ पे मैंने कुछ सेट ऑफ प्लेन्स लिखे हैं one zero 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 one zero और बाकी के सारे प्लेन्स। अगर आप इनको देखें तो इसमें एक सिमेट्री है, ये जो सेट ऑफ प्लेन्स है। क्या सिमेट्री है कि देखिए ये जैसे वन जीरो जीरो प्लेन है तो ये जो प्लेन है ये बेसिकली एक्स एक्सिस को तो इंटरसेप्ट कर रहा है किसी एक वैल्यू वन पे, लेकिन वाई और जेड के ये पैरेलल है। इसी तरह से दूसरे वाले प्लेन को देखें तो ये वाई को इंटरसेप्ट कर रहा है किसी एक वैल्यू वन के ऊपर, जबकि ये एक्स और जेड के पैरेलल। इस तरह से आप बाकी सारे प्लेन्स को भी देख सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे अपनी वीडियो को पॉज करें और इनको ट्राई करें ड्रॉ करने की।
तो यहाँ पे मैंने ये जो प्लेन्स हैं बेसिकली मैंने एक पिक्चर ली है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज के रिसोर्स पेज से। तो यहाँ पे आप, ये क्यूबिक क्रिस्टल तो नहीं है, ये एक ट्राइक्लिनिक क्रिस्टल है। तो यहाँ पे उन्होंने सारे प्लेन्स ड्रॉ किए हुए हैं, इसलिए मैंने मैंने आप लोगों को शो कर रही हूँ, क्योंकि आपने तो सिर्फ प्लेन्स की ड्राइंग देखनी है। तो अगर आप देखें तो जैसे ये 100 प्लेन है, तो आप नोट करेंगे कि ये बेसिकली जो क्रिस्टल है इसका एक फेस जो कि फ्रंट वाला फेस है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 010 जो राइट साइड पे फेस उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, 001 जो टॉप पे है। इस तरह से ये सारे, अगर आप नोट करेंगे जो सेट ऑफ प्लेन्स थे, तो ये सारे बेसिकली इस क्रिस्टल, पूरे क्रिस्टल के फेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो क्या मैं ये कह सकती हूँ कि ये जो सेट ऑफ प्लेन्स है it represents the faces of the crystal? और अगर मैं इन सबको एक करली ब्रैकेट डाल के और लाइक करली ब्रैकेट के अंदर मैं 100 लिख दूँ, तो मैं कहूँगी कि ये एक फैमिली ऑफ प्लेन्स है। तो ये जो फैमिली ऑफ प्लेन्स है ये बेसिकली ये जो 100 है ये बेसिकली इस पूरे सेट ऑफ प्लेन्स के इक्वल है। तो अब आपके जहन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि 100 हमने क्यों यहाँ पे लिखा है। हम बेसिकली इन सारे सेट ऑफ प्लेन्स में से कोई भी ले सकते हैं, कोई भी प्लेन ले सकते हैं, लेकिन करली ब्रैकेट के अंदर। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे इसको, आ, मैं यहाँ पे करली ब्रैकेट के अंदर वन ज़ीरो वन ज़ीरो भी ले सकती हूँ, फिर मैं इसको ज़ीरो ज़ीरो वन भी ले सकती हूँ। ये बेसिकली ये, ये सारे इन पूरे सेट ऑफ प्लेन्स, ये जो फैमिली ऑफ प्लेन्स है ये बेसिकली इन सारे सेट ऑफ प्लेन्स के इक्वल है।
अब मैंने यहाँ पे एक और सेट ऑफ प्लेन्स लिए हैं। इन सारे सेट ऑफ प्लेन्स में आप देखें एक सिमेट्री है। फॉर एग्जांपल आप देखें ये जो पहले वाला है 101, इसका मतलब ये है कि ये बेसिकली एक ऐसा प्लेन है जो कि दो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस को तो कट करे लेकिन थर्ड वन के वो पैरेलल है। इसी तरह से सारे आपने ऐसी कॉम्बिनेशंस जो हैं वो चूज़ करनी है जो कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी चूज़ करके लिखी हैं। अब आप इन सबको ड्रॉ करें, वीडियो को पॉज करके इनको ड्रॉ करें और फिर आप देखें। अब आप देखें मैंने यहाँ पे अगेन एक पिक्चर ली है, जो है एक क्यूबिक क्रिस्टल की ये पिक्चर नहीं है, ये बेसिकली एक ट्राइक्लिनिक है और जो जिसमें आपको पता है कि लैटिस पैरामीटर्स ए बी सी एक दूसरे के इक्वल नहीं होते, ना ही उसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स एक दूसरे के इक्वल होते हैं। लेकिन हम मैंने सिर्फ प्लेन्स को चूँकि शो करना था तो आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे 101 है, आप इसके अंदर ये देखें प्लेन जो है ये इस वाले क्रिस्टल के डायगोनल के अलोंग है। इस तरह से 110 भी डायगोनल के अलोंग है एंड 011 डायगोनल के अलोंग है। इसी तरह से आप सबको देख सकते हैं, सारे प्लेन्स इस वाले क्रिस्टल में डायगोनल के अलोंग जो है वो लाई कर रहे हैं। तो मैं अगर इन सारे प्लेन्स को ऐसे पूरे को ऐसे लिखने की बजाय अगर मैं करली ब्रैकेट्स में लिख देती हूँ और इनमें से कोई एक वैल्यू ले लेती हूँ, मतलब कोई एक प्लेन की वैल्यू ले लेती हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे 110 ले लिया है, तो मैं ये कहूँगी कि ये बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है family of the diagonal planes को।